पौफिट गाडियन में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि जब अर्जुन ने माभारत युद में युदिस्ठिर को मारने के लिए दलवार उठाई थे महरसी बीद्वास द्वारा रचित माभारत एक बहुत ही बिस्तृत गरंथ है जिसमें अनिकों अनिक कहानिया है आम जन इनमें से अनिक कहानिया और प्रसंगों से अवगत लेकिन बहुतों से अंजान है आज हम आपको माभारत काई के इसाही प्रसंग बताते हैं जब अर्जुन ने अपने जिष्ट भ्राता युदिष्टिर को मारने के लिए हतियाद उठाए तो आई हैं हम बताते हैं कि अर्जुन ने ऐसा क्यों किया था और इसका प्रिणाम क्या निकला मा भारत काल किया क्या था हमें वो समय याद कराती है जब कुरू छिष्टर युदि चल रहा था ये युद्ध का सत्रहुआ दिन था और राजकमार युदिष्टिर तरह था करण के विच युद्ध हो रहा था सभी को इस युद्ध से बहत उमिदे थी तभी सस्त्र विद्ध्या में माहिर रहे करण ने युद्धिष्टिर पर एक जोरदार वार की एक के बाद एक करके करण के सभी वार युद्धिष्टिर पर भारी पड़ते गया और वो बुरी तरह से घायल हो गया अब करण के पास एक मौका था कि युद्धिष्टिर को मार कर पांडवोग की नहीं भिला कर रखते लेकिन उसने यह मौका हाथ से जाने दिया आखिर क्यों करण ने युद्धिष्टिर पर सरफ इसलिए वार नहीं किया क्योंकि उसने पांडवोग की माता कुंति को ये वचन दिया था चाह कुछ भी हो जाय वो उनके किसी पुत्र को जान्ट से नहीं मालेगा और यही कारण था कि ना चाहते वहाँ भी करण ने युद्धिष्ट किये गए तब तीनों भाई तमूमी थे और बाकी दो अर्जुन तता भीम अभी भी युद्ध में सत्रूं से संघर्स कर रहे थे आचाना कि अर्जुन को राज्कमार दुश्चिर के अनुपस्यदी का एसास हुआ और उन्हों भीम से इस बारे में पूश्टा चिकी तब भी भीम ने अर्जुन से कहा कि वो सत्रूं को अकेले ही से माल लेंगे और अर्जुन से अग्रह किया तो ये बढ़ता युद्धिष्टिर के पास जाएं और उनका स्वास्त का ब्योरा लें अग्या अनुसार राजकमार अर्जुन उस तंबू को चल दिये जहां परविजे प्रात कर उनके पास खुश्कबरी लेकर रहा है वो अंदर ही इंदर बहुत गर्व महसूस कर रहे थे उनकी इस हलत के लिए जिम्मेदार व्यक्ति को उनके अनुज ने दर्ण दे दिया है और अबसे ही अर्जुन ने करण को मार दिया हुआ लेकिन उदिष्ठ इस बात को सुनने के लिए उत्तेजित हो रहे थे कि अर्जुन ने करण को मारा या नहीं लेकिन तब ही राजकुमार अर्जुन द्वारा हुआ आने का असली कारण विर्थ किया गया उन्होंने बताय कि कैसे भीमने युदुष्ठि के घायल होने की खबर सुनाई जिसके बात वह दोड़े दोड़े उनके स्थिती के अभ्यारा लेने आ गए और अर्जुन के मुख से सच्चाई सुनते ही युदुष्ठिर अपना आप आप हो बैठे यह सच उनकी भावनाव को ठीस बहुचा रहा थे उन्हें ऐसा हसास हुआ मानों को उनके सम्मान को तीर के सम समान का बदला नहीं ले सके युदुष्ठिर के इनका टू वर्चनों को सुनकर अर्जुन बहुत शर्मिदा हुए लेकिन युदुष्ठिर का प्रोश शांत नहीं हो रहा था वे आगे बोले यज़े तुम मेरे लिए इतना भीक करने में समर्थ हो तो तो तुमें इस गा गांडिव के वारे में कोई भी एक शब्द अपशब्द कह दे उन्हें यह बरदाश्ट नहीं था दरसल यह अर्जुन द्वारा किये गया एक बचन का हिस्सा था जिसके नुसर कोई भी अपना यह परायवैति ये उनके पवित्र प्रिये गांडिव अस्र के वारे में और अर्जुन के इस बेवार को देखते हुने रुखने की आग्या दी। श्रीकृष्ण राजकुमार अर्जुन का यह रूप देखकर व्यहत अचम्वित हुए। वे समझ नहीं पा ले थे कि आखिरकार ऐसी क्या बात हुई जो अर्जुन अपनी ही प्रिये अर्जुन को समझाया और बोले, हे अर्जुन मैं तुम्हारे अपने गांडिव के संदर्व में किये गए वचन का संबान करता हूँ। वचनों सार तुम्हे अपनी ही जिष्ट भाता को मार देने का पूरा हक है। प्रन्तु धार्मिक संदर्वों में या पाक है। रेकिन अभी तुम अपने शिष्ट भाता का अपमान करो तो तुम्हारा वचन पूरा हो जाएगा। श्री क्रिष्ट की आज्यानुसार अर्जुन ने अगले ही पर युदुस्ठीर का तृष्कार किया। अपने द्वार की गई संदर्व को अर्जुन सहन ना कर सकी और इस बार अर्जुन को बताया कि कैसे खुद के प्राणों का अंत करना यानि कि आत्मदाह करना सास्त्रों में अधर्म माना जाता है। और पांडवा द्वारा अब अधर्म के मार्ग पर चलना एक बहुत बड़ा पाप और अन्याय साबित होगा। इसलिए उसे धर्म का मार्ग चु कर तारिफ करो जिससे तुम्हारा वचन पूरा हो जाएगा। स्रिक्रिशन के इन वचनों को सुन धीरे धीरे राजकुमार अर्जुन का क्रोध शांत हुआ और उन्होंने खुद के सर पर रख्यूस तर्वार को नीचे उदार कर फेक दिया। इस प्रकार भगवान क्रिश